नमस्कार, गुड इवनिंग। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sky Chemistry Classes में। और आज की इस क्लास में देखेंगे molecular Orbital theory यानी आणविक कक्षक सिद्धांत। और आणविक कक्षक सिद्धांत में जिसके जैसे परमाणुओं के अंदर परमाणु कक्षक होते हैं, वही वैसे ही अणुओं के अंदर आणविक कक्षक होते हैं। उसी को व्यक्त करने के लिए कि अणुओं में आणविक कक्षकों की व्यवस्था किस टाइप की होती है, उसके लिए आणविक कक्षक सिद्धांत दिया था किसने? एक तो थे एफ हुंड और एक थे आर एस मुलिकन। इन्होंने ये molecular Orbital theory प्रस्तुत की थी। अब इस molecular Orbital theory के मुख्य मुख्य बिंदु क्या हैं, पहले उनकी चर्चा करते हैं। पहला बिंदु क्या था कि परमाणु के अंदर परमाणु कक्षक होते हैं, वैसे अणु के अंदर आणविक कक्षक होते हैं। जैसे इलेक्ट्रॉन परमाणु कक्षकों के अंदर उपस्थित होते हैं परमाणुओं में, वैसे ही अणुओं के अंदर इलेक्ट्रॉन आणविक कक्षकों में उपस्थित होते हैं। परमाणु में इलेक्ट्रॉन परमाणु कक्षकों में, उसी प्रकार अणु में इलेक्ट्रॉन आणविक कक्षकों में उपस्थित होते हैं। अणु में इलेक्ट्रॉन आणविक कक्षकों में उपस्थित होते हैं। दूसरी शर्त, आणविक कक्षक परमाणु कक्षकों के संयोग से ही बनते हैं। तो संयोग करने वाले परमाणुओं की, परमाणु कक्षकों की ऊर्जाएं और सममिति समान होनी चाहिए। संयोग करने वाले परमाणु कक्षकों की ऊर्जा एवं सममिति समान होनी चाहिए, यानी समतुल्य एनर्जी होनी चाहिए और सममिति क्या होना चाहिए, समान होनी चाहिए। अब परमाणु के अंदर क्या होते हैं, परमाणु कक्षकों में इलेक्ट्रॉन केवल एक नाभिक के संपर्क में होता है, लेकिन अणु में इलेक्ट्रॉन कई सारे नाभिकों के संपर्क में होता है। परमाणु में इलेक्ट्रॉन एक नाभिक के, जबकि अणु में इलेक्ट्रॉन अनेक नाभिकों के संपर्क में होता है।
अनेक नाभिकों के संपर्क में होता है। या यूं कह सकते हैं कि परमाणु कक्षक एक केंद्रकीय होता है और आणविक कक्षक बहुकेंद्रकीय होते हैं। परमाणु कक्षक एकल केंद्रकीय, एकल केंद्रकीय, क्योंकि उनके अंदर नाभिक एक होता है, और आणविक कक्षक क्या होते हैं? बहुकेंद्रकीय होते हैं, बहुकेंद्रकीय। तो ये बात हुई एकल केंद्रकीय और बहुकेंद्रकीय की। अब जितने परमाणु कक्षक संयोग करते हैं उतने ही नए आणविक कक्षक निर्मित होते हैं। अगला बिंदु है, जितने परमाणु कक्षक क्या करेंगे, संयोग करते हैं, उतने ही आणविक कक्षक बनते हैं, उतने ही आणविक कक्षक बनते हैं। जितने परमाणु कक्षक दो मिले तो दो ही आणविक कक्षक निर्मित होते हैं। अब दो आणविक कक्षक बनते हैं तो उनके अंदर आधे तो होते हैं आबंधन आणविक कक्षक और आधे होते हैं प्रतिआबंधित या प्रतिआबंधन आणविक कक्षक। तो मैं यूं कह दूं, जिनमें से आधे, जिनमें से आधे आबंधन आणविक कक्षक, आबंधन आणविक कक्षक, इनको कहते हैं BondingMolecular Orbital बीएमओ, तथा आधे प्रति आबंधन आणविक कक्षक यानी एंटी BondingMolecular Orbital एबीएमओ होते हैं। आधे तो होते हैं बॉन्डिंग और आधे होते हैं एंटी बॉन्डिंग। जो BondingMolecular Orbital होते हैं उनकी ऊर्जा परमाणु कक्षकों से कम, जो परमाणु कक्षक संयोग करते हैं उनकी तुलना में बीएमओ की ऊर्जा कम होती है। बीएमओ की ऊर्जा परमाणु कक्षकों से कम, जबकि एबीएमओ की परमाणु कक्षकों से अधिक होती है। बीएमओ की क्या होती है? परमाणु कक्षकों से एनर्जी जितनी कम होती है, एबीएमओ की परमाणु कक्षकों से उतनी ही क्या होती है? एनर्जी ज़्यादा होती है। तो ये परमाणु कक्षकों और आणविक कक्षकों की कुछ विशेषताएं थी। अब परमाणु कक्षकों को जब भरते हैं अपन, तो परमाणु कक्षकों को भरते टाइम आप वो सिद्धांत का पालन करते हैं, यानी हुंड्स नियम और पाउली का अपवर्जन नियम। तो आणविक कक्षकों को भी आप वो सिद्धांत के आधार पर ही भरा जाता है। आणविक कक्षकों में भी कौन से सिद्धांत को ध्यान में रखा जाता है? आणविक कक्षकों को भरने के लिए भी हुंड का अधिकतम बहुकता का नियम, अधिकतम बहुकता का नियम और पाउली के अपवर्जन नियम का पालन किया जाता है, यानी आप वो सिद्धांत का नियम का पालन होता है। तो हुंड का अधिकतम बहु, परमाणु में इलेक्ट्रॉनों का प्रायिकता वितरण परमाणु कक्षकों द्वारा, तो उसी के समान अणु में इलेक्ट्रॉनों का प्रायिकता वितरण आणविक कक्षकों द्वारा दिया जाता है। सिक्स्थ है, परमाणु में कि इलेक्ट्रॉन कहाँ कहाँ मौजूद है, में इलेक्ट्रॉनों का प्रायिकता वितरण, प्रायिकता वितरण किससे देते हैं? परमाणु कक्षकों से, परमाणु कक्षकों से। उसी प्रकार अणु में इलेक्ट्रॉन प्रायिकता वितरण आणविक कक्षकों द्वारा दिया जाता है, आणविक कक्षकों द्वारा दिया जाता है। ये हो गई आणविक कक्षक सिद्धांत की मुख्य मुख्य बिंदु, जो मुख्य मुख्य बिंदु इसमें बताए गए। अब देखो नेक्स्ट अपन देखते हैं परमाणु कक्षकों का रैखिक संयोग, आणविक कक्षकों का निर्माण। अब इसके अंदर क्या किया गया, परमाणु कक्षकों का रेखा के रूप में संयोग होता है, linear combination of atomic orbital, और आणविक कक्षक बनते हैं। तो परमाणु कक्षकों को यहाँ तरंग फलन के रूप में माना गया है, एक तरंग के रूप में बताया गया है, और वो तरंगें जो है मिलकर के आणविक कक्षकों का निर्माण कर लेती है। अब तरंग फलन के रूप में जब परमाणु कक्षक मिलते हैं तो मिलने की दो कंडीशन है। पहली कंडीशन ये कि वो संपोषी व्यतिकरण करें, दूसरा वो विनाशी व्यतिकरण करें, यानी तरंगें एक दूसरे को प्रबलित करें तो उसको कहते हैं संपोषी व्यतिकरण, एक दूसरे को नष्ट करती है तो उसको कहते हैं विनाशी व्यतिकरण। तो जब संपोषी व्यतिकरण होता है, परमाणु कक्षक तरंगों के रूप में मिलते हैं और संपोषी व्यतिकरण होता है तो बॉन्डिंग molecular Orbital बनते हैं। और यदि परमाणु कक्षक एक दूसरे को तरंगों के रूप में नष्ट करते हैं तो विनाशी व्यतिकरण होता है और एंटी BondingMolecular Orbital बनते हैं। जो BondingMolecular Orbital होते हैं जब निर्मित होते हैं बीएमओ, बंदी आणविक कक्षक या अबंधी आणविक कक्षक, तो इलेक्ट्रॉन घनत्व दोनों परमाणुओं के बीच में उपस्थित होता है। लेकिन जब एंटी BondingMolecular Orbital बनते हैं यानी प्रतिबंधी आणविक कक्षक, तो इलेक्ट्रॉन घनत्व दोनों परमाणुओं के नाभिकों से दूर स्थित होता है और दोनों परमाणु आणविक कक्षकों के मध्य एक नोड पाई जाती है जब प्रतिबंधी आणविक कक्षक बनता है। तो मान लीजिए अपने पास हाइड्रोजन के दो परमाणु हैं, दोनों है तो सेम ही, एक एच ए है एक बी एच बी है। इसके परमाणु कक्षक को मैं दे देता हूं साई ए, इसको दे देता हूं साई बी। ये परमाणु कक्षक तरंग के रूप में एक दूसरे से मिलेंगे और जब आणविक कक्षक बनेगा यानी साई molecular Orbital, आणविक कक्षक को दर्शा रहे हैं साई से, molecular Orbital है, बराबर दर्शाएंगे परमाणु कक्षकों के योग से या परमाणु कक्षकों के अंतर से। साई ए क्या है, एक परमाणु का परमाणु कक्षक है। साई बी क्या है, दूसरे परमाणु का परमाणु कक्षक है। दोनों का योग होता है, दोनों एक दूसरे को तरंगों के रूप में प्रबलित करते हैं तो BondingMolecular Orbital बनता है बीएमओ, और दोनों एक दूसरे को नष्ट करते हैं तो एंटी BondingMolecular Orbital बनता है। BondingMolecular Orbital जो होता है उसको अपन सिग्मा से दर्शा सकते हैं, सिग्मा बराबर psi A plus psi B. और एंटी बॉन्डिंग को जब दर्शाते हैं तो साई स्टार से, सॉरी सिग्मा स्टार से दर्शाते हैं, और ये हो जाएगा psi A minus psi B. यानी दोनों परमाणु कक्षक एक दूसरे को मिलकर के प्रबलित करते हैं, यानी संपोषी व्यतिकरण होता है तरंगों के रूप में, तो BondingMolecular Orbital, और एक दूसरे को नष्ट करते हैं, विपरीत चल करके तरंगें एक दूसरे को नष्ट करती है तो psi A minus psi B से दर्शाएंगे, विनाशी व्यतिकरण और एंटी BondingMolecular Orbital कहलाएगा। जब BondingMolecular Orbital बनेगा तो इलेक्ट्रॉन घनत्व दोनों परमाणुओं के आणविक कक्षकों के ठीक मध्य के अंदर उपस्थित होगा, और यदि एंटी बॉन्डिंग बनेगा तो नाभिकों से इलेक्ट्रॉन घनत्व काफ़ी दूरी पर स्थित होगा। जब ये स्थिति होगी तो एनर्जी क्या होगी, डाउन हो जाएगी और आणविक कक्षकों की ऊर्जा परमाणु कक्षकों से कम होगी। और जब ये बनेंगे यानी sigma star anti bonding molecular orbital, तो एनर्जी परमाणु कक्षकों से बढ़ जाएगी। तो psi molecular orbital psi A plus minus psi B, plus बता रहा है किसको, molecular Orbital में बॉन्डिंग को, यानी मैं इसको आगे यूं लिख सकता हूं साई BondingMolecular Orbital बराबर लिख सकता हूं psi A plus psi B, ये तो है योग। और psi anti bonding molecular orbital कैसे बनेगा, psi A minus psi B, अंतर से बन जाएगा। इसको अपन यूं दर्शाएंगे। अब देखो अपने पास हाइड्रोजन के दो परमाणु हैं, तो एक का परमाणु कक्षक ये हो जाएगा, इसको अपन कह रहे हैं साई ए। किसका है, हाइड्रोजन के दोनों परमाणु सेम है, एच टू अणु बनाते हैं वो। ये हो जाएगा साई बी, हाइड्रोजन का दूसरा परमाणु का परमाणु कक्षक, ये भी परमाणु कक्षक है और ये भी परमाणु कक्षक है, दोनों परमाणु कक्षक है। मिलकर के दोनों क्या बनाते हैं, आणविक कक्षक बनाते हैं। तो दो परमाणु कक्षक मिले और दो ही क्या बन जाएंगे, आणविक कक्षक बन जाएंगे। इन सबको मैं एक दूसरे से कनेक्ट कर देता हूं, ये लो। अब हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन होता है परमाणु कक्षक में, इसके पास भी क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है परमाणु कक्षक में, तो दो इलेक्ट्रॉन हो गए। ये क्या है, आणविक कक्षक है, आणविक कक्षक। और आणविक कक्षक भी कौन सा है, ये एंटी BondingMolecular Orbital है, प्रतिबंधी आणविक कक्षक जिसकी ऊर्जा परमाणु कक्षकों से ज़्यादा है। ये देखो, ये मिड लाइन से जितनी इसकी डाउन है उतनी इसकी अप है। ये भी क्या है, आणविक कक्षक है। इसको अपन दर्शाएंगे सिग्मा से, ये हो जाएगा psi A plus psi B. ये क्या हो जाएगा, सिग्मा स्टार बराबर psi A minus psi B, अंतर से। आणविक कक्षक एंटी बॉन्डिंग, और ये क्या हो जाएगा, आणविक कक्षक BondingMolecular Orbital हो जाएगा। अब इलेक्ट्रॉन भरे जाएंगे तो हुंड और पाउली के अपवर्जन नियमानुसार भरे जाएंगे। इसकी जिसकी ऊर्जा कम है उसमें सबसे पहले भरे जाएंगे, और जब तक वो नहीं भरा जाएगा तब तक ऊपर वाले ऊर्जा स्तर में अपन नहीं जाएंगे। दो इलेक्ट्रॉन है, एक दो, ये पूरा भरने के बाद ऊपर वाले कक्षक के अंदर इलेक्ट्रॉन स्थानांतरित करेंगे। तो ये तो हो जाएंगे आबंधी आणविक कक्षक, वो हो जाएंगे प्रतिबंधी आणविक कक्षक। दो परमाणु कक्षक मिलकर के आणविक कक्षकों का निर्माण करते हैं, जिनमें आधे आबंधी और आधे क्या होते हैं, प्रतिबंधी आणविक कक्षक होते हैं। प्रतिबंधी आणविक कक्षकों की ऊर्जा क्या होती है, परमाणु कक्षकों से उच्च। आबंधी आणविक कक्षकों की ऊर्जा परमाणु कक्षकों से कम होती है। इनको अपन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर और योग से दर्शाते हैं, इनको एंटी BondingMolecular Orbital अंतर से दर्शाते हैं। तो ये हो गए आबंधी और प्रतिआबंधी आणविक कक्षकों का निर्माण। आबंधी के लिए बीएमओ इस्तेमाल कर रहे हैं, आबंधी आणविक कक्षक BondingMolecular Orbital, इसके लिए एबीएमओ इस्तेमाल कर रहे हैं, एंटी BondingMolecular Orbital. ये दोनों हाइड्रोजन के परमाणु कक्षक हो गए जो आपस में क्या करते हैं, संयोग करते हैं। अब देखो परमाणु कक्षकों के संयोग की शर्तें क्या-क्या है, क्या-क्या शर्त होनी चाहिए। पहली शर्त है संयोग करने वाले परमाणु कक्षकों की ऊर्जाएं लगभग समान होनी चाहिए। संयोग करने वाले परमाणु कक्षकों की ऊर्जाएं लगभग समान होनी चाहिए। यानी जैसे वन एस कक्षक, वन एस परमाणु कक्षक वन एस परमाणु कक्षक के साथ संयोग करेगा, टू एस परमाणु कक्षक के साथ नहीं, क्योंकि टू एस की एनर्जी क्या होती है, वन एस से ज़्यादा होती है। इसलिए संयोग करने वाले परमाणु कक्षकों की ऊर्जाएं लगभग समान होनी चाहिए और ऊर्जाओं में अंतर ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो वन एस परमाणु कक्षक वन एस के साथ, टू एस परमाणु कक्षक टू एस के साथ क्या करेगा, संयोग करेगा। दूसरा, संयोग करने वाले परमाणु कक्षकों की आणविक अक्ष के परितः सममिति समान होनी चाहिए। संयोग करने वाले परमाणु कक्षकों की आणविक अक्ष के परितः समान सममिति होनी चाहिए, समान सममिति होनी चाहिए। इसका क्या मतलब है, तो यूं कह सकते हो कि एक टू पी एक्स कक्षक है तो दूसरा भी संयोग करने वाला टू पी एक्स कक्षक ही होना चाहिए। एक टू पी वाई कक्षक है तो दूसरा भी two P Y X, two P Y कक्षक ही होना चाहिए। यानी उनकी सममिति और एक्सिस क्या होनी चाहिए, सेम। यदि एक्सिस अलग अलग एक्सिस पे, एक एक्स एक्सिस पे और एक इस तरीके से वाई एक्सिस पे है, तो उनके बीच में संयोग पॉसिबल नहीं है। जैसे ये एक्स एक्सिस पे पी ऑर्बिटल उपस्थित है और ये वाई एक्सिस वाला ले लिया तो इनके बीच में ओवरलैपिंग होगी नहीं। तो एक वाई एक्सिस पे है, दूसरा भी वाई एक्सिस पे ही होना चाहिए इस तरीके से, या एक एक्स एक्सिस पे है इस तरीके से तो एक्स एक्सिस पे भी दूसरा होना चाहिए। तो टू पी जेड कक्षक टू पी जेड के साथ, टू पी एक्स कक्षक टू पी एक्स के साथ और टू पी वाई कक्षक टू पी वाई के साथ ही क्या करेगा, संयोग करेगा। ये समान सममिति है, अपन इसको यूं दर्शा सकते हैं, ये पी एक्स है टू पी एक्स, तो ये भी टू पी एक्स के साथ ही क्या करेगा, संयोग करेगा। ये एक दूसरे के पैरेलल है, ऐसे नहीं एक एक्स एक्सिस वाला एक वाई एक्सिस वाला, तो फिर वो संयोग पॉसिबल नहीं होगा। तीसरा थर्ड शर्त है, संयोग करने वाले परमाणु कक्षकों में प्रभावी अतिव्यापन होना चाहिए। संयोग करने वाले परमाणु कक्षकों के मध्य, परमाणु कक्षकों के मध्य अधिकतम अतिव्यापन होना चाहिए, अधिकतम अतिव्यापन होना चाहिए। अतिव्यापन जितना ज़्यादा होगा इलेक्ट्रॉन घनत्व उतना ही ज़्यादा साझा हो सकेगा, उतना ही मजबूत आबंध का निर्माण होगा, उतना ही प्रबल मजबूत अणु का निर्माण होगा। तो संयोग करने वाले परमाणु कक्षकों के मध्य अधिकतम अतिव्यापन होना चाहिए। एक दूसरे में परमाणु कक्षक क्या हो जाएं, प्रवेश कर जाएं, मैक्सिमम अतिव्यापन होना चाहिए, जिससे बनने वाले अणु भी क्या होंगे, मजबूत होंगे और आबंध भी मजबूत निर्मित होंगे। तो अधिकतम अतिव्यापन होना चाहिए। ये तीन शर्तें हैं परमाणु कक्षकों के संयोग की। अब देखो आणविक कक्षकों का निर्माण कैसे होता है परमाणु कक्षकों के संयोग से, वो देखने वाले हैं। आणविक कक्षक और उनसे निर्मित होने वाले परमाणु कक्षक। देखो वन एस, ये वन एस परमाणु कक्षक, ये दूसरा वन एस परमाणु कक्षक, दोनों मिलकर के दो मिलते हैं, दो आणविक कक्षकों का निर्माण करते हैं। एक हो जाएगा बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल नीचे वाला, ऊपर हो जाएगा anti bonding molecular orbital. One S one S, इसको कहेंगे सिग्मा वन एस, इसको कहेंगे sigma star one S. Sigma one S और सिग्मा स्टार वन एस, यानी वन एस वन एस संयोग करके हमेशा सिग्मा आबंध बनाएंगे, इसलिए सिग्मा बॉन्डिंग और वो हो जाएगा एंटी बॉन्डिंग। अब देखो पी कक्षक पे आते हैं अपन, एक हो जाता है टू पी एक्स, एक हो जाता है टू पी वाई, तो दोनों में से कोई सा ही ले सकते हो, टू पी एक्स या टू पी वाई, दोनों भी लिख सकते हैं अपन यहाँ। ये लो अब पी एक्स और पी वाई दोनों मिलकर के पाई बॉन्ड ही बनाते हैं पार्श्वीय अतिव्यापन से, तो ये हो जाएगा पाई टू पी एक्स यानी BondingMolecular Orbital, और ये हो जाएगा pi star two P X यानी एंटी BondingMolecular Orbital. चाहे पी एक्स हो और चाहे पी वाई हो, क्या बनाते हैं? पार्श्वीय अतिव्यापन से पाई बंध ही निर्मित करते हैं। इस बात का ध्यान रखना है। अब तीसरे टाइप का है जेड, पी जेड कक्षक। अब अंतर्नाभिकीय अक्ष को जेड अक्ष के अनुदिश माना जाता है और जेड अक्ष पर स्थित परमाणु कक्षक आपस में अक्षीय अतिव्यापन करते हैं। तो थर्ड है अपने पास टू पी जेड, या तो ये टू पी एक्स हो सकता है या टू पी वाई हो सकता है या टू पी वाई हो सकता है। ये हो जाएगा या पाई टू पी एक्स या पाई टू पी वाई, ये हो जाएगा pi star two P X या pi star two P Y, दोनों में से कोई सा भी हो सकता है। अब टू पी जेड अंतर्नाभिकीय अक्ष को जेड अक्ष के अनुदिश माना जाता है, तो ये एक, और अंतर्नाभिकीय अक्ष को जेड अक्ष के अनुदिश माना जाता है, तो जेड अक्ष के अनुदिश स्थित परमाणु कक्षक आपस में अक्षीय अतिव्यापन करते हैं। तो टू पी जेड, ये दूसरा टू पी जेड, इसको भी टू पी जेड कहते हैं। दो क्या बना लेंगे? आणविक कक्षक बना लेंगे, इसको देंगे सिग्मा टू पी जेड, और जब अक्षीय अतिव्यापन होता है तो सिग्मा बनते हैं, तो ये हो जाएगा सिग्मा टू पी जेड, ये हो जाएगा sigma star two P Z, ये हो जाएगा BondingMolecular Orbital और ये हो जाएगा एंटी BondingMolecular Orbital. इस तरीके से ये बन जाएंगे। अब अपन देखो ये अतिव्यापन किस तरीके से करते हैं, तो एक वन एस कक्षक, दूसरा वन एस कक्षक आपस में संयोग करते हैं, इनका योग होता है, तो क्या बनते हैं? BondingMolecular Orbital बनते हैं। उसको अपन इस तरीके से दर्शा देंगे। ये हो जाएगा बी एम ओ और सिग्मा वन एस। जब दोनों के अंतर से इसको प्रदर्शित करते हैं, ये हो जाएगा वन एस, ये भी वन एस, दोनों संयोग नहीं करेंगे। उस परिस्थिति में अपन इसको किस तरीके से दर्शाएंगे, तो इसको इस तरीके से दर्शा देंगे, एक तरफ प्लस एक तरफ माइनस। ये हो जाएगा ए बी एम ओ और सिग्मा स्टार वन एस, यानी एस कक्षक हमेशा सिग्मा बनाएंगे। पी कक्षक दो प्रकार के, आबंध निर्मित करते हैं। पी एक्स और पी वाई पाई बंध बनाते हैं पार्श्वीय अतिव्यापन से, और पी जेड क्या बनाता है, सिग्मा आबंध निर्मित करता है, क्योंकि अंतर्नाभिकीय अक्ष को जेड अक्ष के अनुदिश माना जाता है, मुख्य अक्ष कह सकते हो। ये परिपाटी के अनुसार ऐसा किया गया है। अगला देखो पी एक्स और पी एक्स, तो देखो पी एक्स हो सकता है या पी वाई, प्लस माइनस, दोनों संयोग करेंगे तो दोनों के बीच में प्लस का चिन्ह, प्लस माइनस, ये ले लिया पी एक्स, ये भी P X, two P X ले लेते हैं फिलहाल। जब दोनों संयोग करेंगे और दोनों संयोग नहीं करेंगे, plus minus two P X, और दोनों के अंतर से प्रदर्शित करते हैं minus plus minus two P X. अब की बार दोनों संयोग नहीं करेंगे, जब संयोग करेंगे तो ऊपर वाली लोब ऊपर वाली लोब के साथ, नीचे वाली लोब नीचे वाली लोब के साथ क्या करेगी, अतिव्यापन कर लेगी। तो यूं दर्शा सकते हैं, एक प्लस ही लगा देता हूं, ऊपर प्लस नीचे माइनस, यानी इलेक्ट्रॉन घनत्व है ऊपर और नीचे। इसमें क्या होगा, ये दोनों आपस में संयोग नहीं करेंगे तो या तो अपन प्लस माइनस माइनस और प्लस माइनस दर्शा सकते हैं, या यदि यहाँ जोड़ दिखाते हो तो इधर ऊपर प्लस का साइन हो जाएगा और नीचे माइनस का, तब इसको अपन देखो यूं दर्शा सकते हैं, ये एंटी बॉन्डिंग हो जाएगा, माइनस माइनस और ये प्लस, ये हो जाएगा एंटी BondingMolecular Orbital. इसको कौन सा कहेंगे, ये हो जाएगा पाई बंद बनाएगा, कौन, पी एक्स और पी वाई पाई बनाएगा, तो ये हो जाएगा पाई स्टार एंटी बॉन्डिंग के लिए two P X, pi star two P X, यह हो जाएगा pi star two P Y भी कह सकते हो, दोनों में से कोई सा भी हो सकता है। ये हो जाएगा BondingMolecular Orbital और ये हो जाएगा पाई टू पी एक्स, या हो जाएगा पाई टू पी वाई। पाई बंध बनाने में प्रयुक्त होते हैं, बॉन्डिंग में इस तरीके से, एंटी बॉन्डिंग में इस तरीके से। नेक्स्ट आते हैं अपन पी जेड और वो सिग्मा बनाएगा। तो पी जेड को आप कैसे दिखाते हो, पी जेड ये रहा, ये रही आपकी जेड एक्सिस, ये रहा टू पी जेड कक्षक, ये प्लस ये माइनस, दोनों के बीच में योग को कैसे दिखाओगे, प्लस वाली लोब प्लस की तरफ और संयोग भी करेंगे, दोनों लोब सेम साइन की और दोनों के बीच में जोड़, इस तरीके से इनको दर्शाएंगे। तो दोनों ये लोब प्लस प्लस वाली जुड़ करके क्या कर लेती है, ये बना लेती है। प्लस वाली लोब अतिव्यापन से मोटी हो जाएगी और माइनस वाली छोटी। इसको कहेंगे सिग्मा टू पी जेड, क्योंकि पी जेड कक्षक जो है अक्षीय अतिव्यापन से सिग्मा बंध बनाते हैं, तो पी जेड सिग्मा और ये हो जाएगा BondingMolecular Orbital. अब ये P Z plus minus two P Z, फिर दोनों के बीच में अंतर प्लस माइनस। अब अंतर से दर्शा दिया, इसका मतलब संयोग से नहीं करेंगे दोनों, और संयोग दोनों नहीं करेंगे तो इनको इस तरीके से दर्शा देंगे, प्लस माइनस माइनस प्लस, ये भी पी जेड टू, ये भी टू पी जेड, और ये हो जाएगा एंटी BondingMolecular Orbital, और इसको अपन कहेंगे sigma star two P Z. तो ये बात हो गई पाई क्या बनाएंगे, पी एक्स और पी वाई, पाई आबंधों का निर्माण करते हैं, तो इनके अंदर बॉन्डिंग हो जाएगा pi two P X, anti bonding हो जाएगा pi star two P X या टू पी वाई। एस कक्षक हमेशा ही क्या बनाएंगे, सिग्मा बनाएंगे, और सिग्मा बनाएंगे इसलिए sigma one S, sigma two S, sigma three S, इस तरीके से होंगे। तो सिग्मा वन एस बॉन्डिंग के लिए, एंटी बॉन्डिंग के लिए सिग्मा स्टार वन एस हो जाएगा। और जेड एक्सिस को अंतर्नाभिकीय एक्स माना जाता है और ये अक्षीय अतिव्यापन से सिग्मा बनाते हैं, तो ये हो जाएगा sigma two P Z, sorry two P Z, ये टू पी जेड, दोनों अक्षीय अतिव्यापन करते हैं, तो एक बनेगा सिग्मा टू पी जेड और दूसरा हो जाएगा sigma star two P Z, दो बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग। इस तरीके से परमाणु कक्षक जो है वो one S, two P X या टू पी वाई और टू पी जेड आपस में अतिव्यापन करके कौन से कक्षकों का निर्माण करते हैं, आणविक कक्षकों का निर्माण करते हैं। ये बात हुई संयोग की।